हलो स्टूरेंट्स, चैप्टर कम्यूनिकेशन से है यह कुश्चिन, कहता है एक कैरियर फ्रिक्वेंसी, मतलब मैसिज लेकर जो जाता है, वो 10 GHz का है और जिसका सिर्फ 10% ही यूटिलाइज कर रहे हैं अपन, है न, तो समझ के दे होगे तो क्या समझ में आएगा, यह हो से यह कोई चैनल का लिंक बनेगा, हम लोग जब भी इसको लिंक एस्टैबलिश कराएंगे तो यह एजिम करके चलो, जो इंप्लिमेंटेशन लेवल पर बात होती है, तो फ्रिक्वेंसी काफी जादा यह अक्वायर कर सकता, लेकि इसको फुल फ्रिक्वेंसी पर यूज न कर रहे हैं, mathematically क्या मतलब है, जो effective value वो हो जाएगी 10% of 10 GHz, that is simply 1 into 10 to power 9 Hz, simply, फिर कहता है, कितने, how many channels, कितने लोग चैनल को acquire कर सकते हैं, अगर हर एक को 5 KHz अलॉट करना है, let's take one more example, हम लोग कभी भी अगर इस cell side को operate करते हुए, समझेंगे, इसे एक network tower jointina होता है, एक general language में बात करूँ, आप दिखते हो, हर एक tower के अंदर thousands of subscribers होते हैं, इसके पास खुद का एक initial frequency होता है, और यह सब को बाटना है उ distribute करना है, हर एक person को चाहिए 55 KHz, तो match लगा हो थोड़ी यहाँ पर, n number of channels हो जाएंगे, और हर सब को चाहिए 5 KHz, ठीक है, और हमाई पास total कितना हो रहा है बच्चों, इतनी value है न, यह वाली term, तो n का term यह हो जाएगा 5, किलो का मतलब होता है 10 to power 3, यह हो जाएगा 1 into 10 to power 9, इसको solve करोगा तो यहाँ पर आ रहा है 6, और n का term हो जाएगा 2 into 10 to power 5, इतने आपके पास, टेलिफॉनिक, ठीक है, channels यहाँ पर रहने वाले हैं, बहुत सीठा सा concept है, हम कई सारे cell phone के operators, use करते हैं, और हम समझ लेते हैं कि एक-एक frequency हमें lot हो गई है, इसे मान लो मुझे 5 KHz ही कितने लोग हुआ पर subscribers यह requirement यह channel यह telephonic values हो सकती है, total कितनी है हमारे पास, 1 into 10 to power 9, ठीक है, students, kindly like, comment and subscribe to our channel